Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं nadaan parinde। तो फ्रेंड्स, आप आगे देखेंगे कि पिंड के सभी लोग समीर का इंतज़ार करते हैं और बॉर्डर पास से जो आ रहे हैं लोग फौजी दूसरे मुल्क से जो रिहा किए गए हैं वो आते हैं और सभी की नज़र बॉर्डर पर होती है। पूरब भी खड़ा होता है और आप देखेंगे कि सभी फौजी आ रहे होते हैं, बेबे घूम जाती हैं और यहाँ पर समीर भी होता है। सभी फौजी आकर के अपने देश में अपनी धरती को सर माथे लगाते हैं और अपनी मिट्टी को अपने सीने से लगाते हैं और उसमें समीर भी होता है साथ में। और आप देखेंगे कि समीर को सभी लोग देख करके बहुत खुश हो जाते हैं। पिंड के सारे लोग समीर को देखते हैं कि समीर ज़िंदा है, उसको देखकर बहुत खुश होते हैं। बेबे समीर के आने का इंतज़ार कर रही थी और अब समीर न्यूज़ चैनल में भी उसकी फ़ोटो दिखाई जा रही होती है। मेहर भी ये देख करके बहुत खुश होती है और पिंड के सारे लोग समीर से मिलने के लिए जाते हैं और आप देखेंगे कि समीर फिर अपनी बेबे के पास आता है, बेबे के कंधे पर हाथ रखता है और बेबे जैसे ही समीर को देखती है और वो घूम जाती है समीर की तरफ। समीर कहता है बेबे, और समीर को वो देखते ही देखते वहाँ पर बेहोश हो जाती हैं। और आप देखेंगे कि बेबे समीर को देखती हैं और इधर मेहर और सभी पिंड के लोग समीर पर ही नज़र होती है। बेबे तुरंत बेहोश हो जाती है, गिर जाती है। तो समीर उनको लेकर घर आता है। जैसे ही बेबे को होश आता है तो वो समीर का नाम लेकर चिल्ला लगती है। फिर पिंड के लोग कहते हैं कि समीर जा अपनी बेबे के पास। फिर समीर अपनी बेबे के पास जा कर के बैठता है। बेबे समीर को देखकर बहुत खुश होती है। वो समीर से कहती है कि तुझे अपनी बेबे की याद नहीं आई, और वो उसके गले लग जाती है। और मेहर भी देखती है, मेहर की आंखों से आंसू आ जाते हैं। बेबे और समीर को मिलता देखकर पिंड के सभी लोग बहुत खुश होते हैं। समीर एकदम से शांत होता है, वो ज़्यादा कुछ नहीं बोल रहा होता है और बेबे बहुत खुश होती है। फिर इधर देखेंगे कि समीर को मेहर उसके कमरे में ले जाती है। वो बिल्कुल चुप होता है। मेहर सोचती है कि अब कुछ बोलेगा, फिर अब कुछ बोलेगा, लेकिन समीर कुछ भी नहीं बोलता है। फिर मेहर कहती है कि तू थैंक यू तो बोल ही दे कि मैंने तेरे आने की खुशी में तेरा कमरा रेडी किया है, साफ़ सफाई की है। तो समीर मेहर के मुंह पे दरवाज़ा बंद कर देता है। मेहर ये देख कर के बहुत शॉक्ड होती है।